जैसे रादे मित्रों जै मातादे पंचांग के तो सभी लोग जो हैं वीडियो में अंतिम तक अवस्य बने रहें वीडियो को इश्ट मित्रों तक सेर जरूर करें जो पहली बार हमसे जुड़े हैं किरिप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बैल आइकन का बटन दबाना बिर्कुल भी न भूलें ताक चैपरेल दो हजार चोबिस बिक्रम सम्मथ दोहजार एकसी होगा शक्ष सम्मथ 1945 चैत्रमास और किष्ण पक्षे के द्वादसितित्थी होगी नक्छत्र होगा सदविसा नक्छत्र और करण होगा तैतिल करण योग की बात करें तो सुकलयोग होगा और सनिवार का दिन परदोस का बड़तों होगा और सुर्य भगवान जो है उद्य होंगे प्रातकालिन छे बज करके 17 मिनट पर बात करते हैं अश्रुम मूरत कौन कौन से होंगे अपराद 2024 को जिनका ध्यान −ते हुए कोई विस्वकार्य आपको नहीं करने है तो सरवप्रस्म बात करते हैं तो राहुकाल होगा प्रातकालिन 9.30 से लेज़आर 10.56 मिनट तक रहेगा दूस्रा यमगंड काल 2 बज़ के 2 मिनट 2 पहट से ले करके और 3 बज़ के 34 मिनट तक रहेगा कुलिक काल की बात करें तो परातकालिन 6 बज़ के 17 मिनट से ले के और 7 बज़ करके 50 मिनट तक रहेगा दुरमूरत होगा 7 बज़ करके 56 मिनट परातकालिन से ले के और 8 बज करके 40 मिनट तर वर्जम समय होगा जो है 9 बज के 20 मिनट साइकालिन यानि के रात्री से लेके 10 बज के 45 मिनट तर बात करते हैं सुब मूरतों की तो अगर जो है सुब मूरत कौन-कौन से होंगे जिनमें हम सुबकारियों को करें तो सुब मूरत होंगे सरपर्थम वानवित होना हो उस कार्य को आपको इस अबजीत मुरत में कर सकते हैं दूश्रा होगा अमरित काल अमरित काल होगा प्रादकालिन 9 बच करके 10 मिनट से ले करके और 10 बच करके 37 मिनट तक और साइकालिन 5 मीन रासी में संचार करेंगे और चंद्रमा जो हैं वेकुम रासी में संचार करेंगे पूरे दिन और रात अब बात करते हैं मेश रासी लेके मीन रासी के जातकों के लिए 6 अपरेल 2024 का दिन कैसा रहेगा तो सरवधम बात करते हैं मेश रासी के जातक हैं आज का दिन आपके लिए ब्योसाई में कख मंदी रह सकती है । थोड़ा सा प्रिषान वी और आज किसी उलजन में भी हैं तो परिवार वालों का पूरा साथ आज आप को मिलेगा आज आपका सोब आर मांगलिक्व कारेख्रम में समलित होने के भी योग मन रहे हैं तो मांगलिक्व Kitchen को दो हजार चौबेस याने के सनिवार का दिन कैसा होगा तो जितने भी प्रिसवरास्त के जातक हैं आज का दिन जो है सामाजिक कार्यकर्मों उसमें निकलने की संभावना आपके लिए दिख रही है और सरकारी जो काम है उनमें असावधानी आपको महंगी पड़ सकती है इसलि जो आपके लिए लाबदायक रहने वाले हैं बात करते हैं मित्थुन रासी के कि मित्थुन रासी के जातकों के लिए कैसा रहेगा 6 अप्रेल 2024 यानि के सनिवार का दिन तो जितने भी मित्थुन रासी के जातक हैं आज के दिन साहस और प्राक्रम में ब्रदी आपके होगे जीवन साती के साथ सौपिंग करने में समय आपका वितीद होगा और कार्य चेत्र में भी योग्यता अनुसार काम मिलने से परसंदता का आप अनभव करेंगे। सरकारी नौकरी में कारगरत जो जातक हैं उनको ट्रांसफर मिलने की संभावना दिख रही है और कोई पुराना करजा भी आपका काफी हद तक वह राहत दे सकता है आपका करजा समाथ हो सकता है। पारे छेतर में दुस्मनों पर भरोंसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है अन्यधा आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है नौकरी कर रहे जातकों का पर जो है आज काम का थोड़ा सा लोड़ बढ़ सकता है प्रेसर बढ़ सकता है किसी से किया हुआ कोई वायदा आज आप जो हैं पूरे मन से पूरा भी कर सकते हैं बात करते हैं अगरी रासी सिंग रासी की कि सिंग रासी के जातकों के लिए छे अपर दो हजार चौविस सनिवार का दिन कैसा रहेगा तो जितने भी सिंग रासी के जातक हैं आज का दिन जो है मिला जुला रहने की आज के लि निकलेगा छोटे की गलतियों को माफ आप कर सकते हैं ब्यापार में प्रेसानिया आज सम्मव दिख रही हैं पारिवारिक जगणे हैं पारिवारिक जगणों से जो हैं रिस्तों में दरारे पैदा होते वे दिख रही हैं इसलिए थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है बात करत प्राट्री बात करते हैं अगली राशिके के लिएक कैसा रहेगा 6 अप्रेल 2024 याने के सनिवार का दिन तो जितने भी तुलारासिके जादक हैं आज का दिन जो है कई जरूरी चर्चाओं में बीतने की संभावना दिख रही है छोटे बच्चों के फ्रमाईस पूरी कर सकते हैं घर को चमकाने में धन आज कुछ खर्च हो सकता है नौकरी में कहीं दूर जाने के योग आपके बन रहे हैं कारे छेतर में कुछ कामों को लेकर बेवज़ा तनाव के इस्तिती रहेगे और पैत्रिक संपत्ते में बिवाद जो हैं बिवाद जो हैं उनमें आपको सपलता मिलते भी दिख रही है अब बात करते हैं अगले रासी यानि कि बिर्सिक रासी के जातकों के लिए 6 अपरेल 2024 का दिन कैसा रहेगा तो जितने भी बिर्सिक रासी के जातक हैं आज का दिन उड़जावान आप बने रहेंगे साज़दारी में जो है किसी काम को करना आपके लिए अच्छा प्रिणाम दे सकता है नेजी मामलों को बाहर के लोगों किसे जो है सेर करने से आपको बचना होगा ब्यापार में आर्थिक लाभ मिलने की संभावना दिख रही है चोटी दूरी की यातरा पे जाने का अवसर आपको मिल सकता है और स्वास्ट आपका आज बहतर रह सकता है बात करते हैं अगली रासी यानि के धनुरासी के धनुरासी के जातकों के लिए 6 अपरे 2024 का दिन सरिवार का दिन कैसा रहेगा तो जितने वे धनुरासी के जातक हैं आज के दिन की सुरवात थोड़ी से आपके लिए कमजोर रहेगे जोखिम भरे काम में हाथ डालने से जो है नुकसान हो सकता है अचानक से किसी यातरा पर भी आपको जाना पड़ सकता है थोड़ा सा आज अनुचित खान पान का आपको ध्यान रखना है ने तो आपको पेट संबन्द समस्याएं हो सकती है परिवार का पूरा संयोग आज आपके साथ बना रहेगा मौसमी बिमारियों से बच करके आपको रहना होगा बात करते हैं अगली रासी मकर रासी के कि मकर रासी के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है 6 अपरेल 2024 यानि की सनिवार का दिन तो जितने भी मकर रासी के जातक हैं आज के दिन की सुरुवात आपके लिए अच्छी रहने वाली है और ब्यवसाय में कोई बड़ी डील आपके फाइनल हो सकती है दामपत्य जीवन में जो है सरस्ता बनी रहेगी मित्रों के साथ चल रही अनबन भी आज आपकी दूर होगी स्वास्ते में लाप्रभावी कुछ भारी आपको पड़ सकती है और नए वाहन की खरीदारी भी आप कर सकते है कठिन परिश्रम का अच्छा परिणाम भी आपको मिलेगा बात करें अगली रासिकी यानि कि कुमरासिकी की कुमरासिके जादकों के लिए 6 अपरेल 2024 यानि कि सनिवार का दिन कैसा रहीगा तो जितने भी कुमरास के जातक हैं आज का दिन जो है आंख और कान खुलेवक करके आपको काम करना है और किसी पे जल्दी से आपको भरोसा नहीं करना है नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है किसी से धन उदार लेने से आज आपको बचना होगा नहीं तो भविस्य में जो है इसके दुखत प्रेडाम आपको उठाने पड़ सकते हैं राज नेती के छेतरे में सपलता मिलने के योग आपके लिए दिख रहे हैं कोई जरूरी निन्य लेने में जल्दबाजी भी आपकर सकते हैं बात करते हैं मीन रासी की जो बारवी रासी अंद्रिम रासी मीन रासी के जादकों के लिए 6 अपर 2024 का दिन कैसा रहेगा तो जितने में में रासी के जादक हैं आज नौकरी की तलास कर रहे लोगों के लिए अच्छा दिन रहने वाला है और विद्यार्थी जितने मीन रासी के तो विद्यार्थियों की पढ़ाई में रुचिबनते भी दिख रही है जरूरी कार्य समय रहते पूरे करने के आज को लाव मिलेगा आज जो है अपनी चतुराई से दुसमनों को हराने में आप सफल रहेंगे धनलाब होता हुआ दिखाई दे रहा है बड़ों के साथ आधर वह सम्मान की भावना आजाकी बनी रहेगी तो मेश राज से लेके मीन राज के जातकों के लिए 6 अपरेल 2024 का दिन कै नचानग की जानकारी के माध्यम से हमने आपको आउगत कराई तो आज का कारिकरम को हमारा कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर अपतों से जुड़े हैं हमारे चानल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन का बठन दवाना बिल्कुल भी ना भूले ताकि आगे आने वाले वीडियो समय समय हेंसार आप तक पढहून सके और आप रहे वीडियो से लावान्मित हो सकें तो पुना अगले वीडियो में आपसे मिलते हैं तब तक माव भूती आपके समस्वनों कामनाओं को पुर्ण करें जै मातादी